हेलो बच्चों, very welcome to Magnet Brains. मेरा नाम है राहुल गुरुंग और आज हम लोग यहां पर पढ़ रहे हैं कुछ Important Polymers को, ठीक है। अभी हमारी जो कहानी चल रही है ना, ये पॉलीमर्स के ऊपर ही चल रही है, ठीक है। अभी पॉलीमर्स के ऊपर जो कहानी चल रही थी उसके बाद में, अरे यार एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन तो मैं बताना ही भूल गया। अच्छा, ये पता है आप लोग को पॉलीमर्स का I think eighth या नाइन्थ लेक्चर हो चुका है। इतना हम लोग लगातार पढ़ते पढ़ते आगे आ चुके हैं और इतना आते आते आप लोगों ने एक बात को नोटिस करा होगा कि कहीं पर भी ऐसा नहीं हुआ है कि हमने एक लेक्चर या दो लेक्चर के बाद में बोल दिया हो कि यार अब आप लोग को आगा पढ़ने के लिए सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा या कोड यूज करना पड़ेगा। ऐसा तो हम लोगों ने कहीं नहीं बोल के रखा है, क्योंकि Magnet Brains एक ऐसे मिशन पे है जहां पर सब कुछ फ्री मिल रहा है आपको, ठीक है। जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं सारे फ्री मिल रहे हैं। इसके अलावा जो प्रैक्टिस के पेपर्स वगैरह हैं वो सब भी आपको फ्री मिल रहे हैं। सारा फ्री कंटेंट आपके पास में अवेलेबल है। आप लोग को करना यह है कि सिर्फ और सिर्फ वीडियोस को देखना है, अच्छे नंबर लाना है और साथ ही साथ में क्या करना रहेगा, magnetbrains.com की ऑफिशियल साइट पर भी करना है विजिट, जहां पे आपको सारी चीजें मिल जाएंगी एक वेल अरेंज्ड ऑर्डर में, ठीक है। चलो तो इसी के साथ में लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और लेक्चर के पहले ये है हमारी पीसीएमबी टीम। ये पूरी पीसीएमबी टीम आपको मिल जाएगी आपके एग्जामिनेशन में हेल्प करते हुए, ठीक है। आज का जो टॉपिक है हमारे पास पढ़ने वाला वो क्या है, वो ये है अटाला कचड़ा भंगार। नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है। हमारे जो टॉपिक होने वाले हैं आज वो होने वाले हैं nylon 6, nylon 6 6, nylon 6 10, Kevlar, Bakelite and Lycra, ठीक है। ये कहानी होने वाली है। अब अगर मैं बात करता हूं सबसे पहले nylon 6 की, तो nylon 6 को क्या कहा जाता है, परलॉन कहा जाता है। ध्यान रखिएगा इस बात का। nylon 6 को क्या कहा जाता है, परलॉन कहा जाता है। अब पॉलीअमाइड सिंथेटिक फाइबर, ये एक पॉलीअमाइड सिंथेटिक फाइबर होता है। अब अगर मैं बात करता हूं कि इसको बनाया कैसे गया है, वैसे हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। इसको बनाया जाता है कैप्रोलैक्टम से। जब कभी भी कैप्रोलैक्टम को 260 डिग्री टेम्परेचर पे गर्म किया जाता है in the presence of water molecule, water molecule बहुत थोड़े से, बहुत ज्यादा नहीं, बहुत थोड़े से रहते हैं, तो क्या मिलता है, अमीनो कैप्रोइक एसिड मिल जाता है। अब ये जो अमीनो कैप्रोइक एसिड होता है जब फर्दर रिएक्ट करेगा तो फर्दर रिएक्ट करके एक मोनोमर बनाता है। ये मोनोमर है, ठीक है। मोनोमर क्या होता है, सिंगल यूनिट होगी। इस मोनोमर में जब आप और रिपीटेशन करवाते हो, देखो क्या हो रहा है, रिपीटेशन हो रहा है। ये कैप्रोलैक्टम था, अमीनो कैप्रिक एसिड था, अमीनो कैप्रिक एसिड में आपने और यहां पर कैप्रोलैक्टम मिलाया हुआ है, तो इसके साथ में जब ऐसा मिला है तो ये कंपाउंड मिला। इसके बाद में और ऐड करा, ये रिपीट में एडिशन की प्रोसेस लगातार चलती जाती है। रिपीट करते हुए बार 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 जब आप इसको एडिट करते जाते हो तो क्या मिलता है आपको, मिल जाता है nylon.
क्लियर हो गई बात, इजी है, ठीक है। तो एडिशन प्रोसेस है, पहले भी हम लोग पढ़ चुके हैं। nylon इस तरह से बनता है, कौन-कौन को यूज करा गया है, कैप्रोलैक्टम को यूज करा गया है अमीनो कैप्रिक एसिड के साथ में, सॉरी अमीनो कैप्रोइक एसिड के साथ में, और ऐसे सीक्वेंस को लगातार आगे बढ़ाया गया है जिससे कि आपके पास में यहां पे nylon 6 बन जाता है। अब खास बात यह होती है कि nylon 6 का यूज कहां किया जाता है। nylon 6 का यूज किया जाता है पतंग उड़ाने में, ठीक है। पतंगों के जो धागे बनाए जाते हैं वो nylon 6 से बनाए जाते हैं। बहुत ज्यादा मजबूत धागे होते हैं, उससे पेच चढ़ाने पर ऑब्वियस बात है आप जीत जाओगे, बट वहीं पर वो बहुत ज्यादा हार्मफुल भी होते हैं। ये ऐसी कहानी बताई जाती है और ऐसा होता भी हुआ भी है। मैंने कई इंसिडेंट देखे हैं जहां पर क्या होता है कि पतंग उड़ाने की वजह से, देखो पतंग उड़ाने की मनाही नहीं है, बट ये जो nylon के धागे हैं ना, ये दिक्कत दे जाते हैं। आप पुराने टाइम पर देखो, जब हम छोटे थे तो nylon के धागों वाली चीज नहीं होती थी। नॉर्मली जो आपके पास धागे हुआ करते थे हम उसको यूज करते थे, बढ़िया उससे पतंग उड़ाते थे, बढ़िया चीजें हो जाती थी, ठीक है। अब जो हमारे पास में एक इसका बहुत खतरनाक सा यूज होता है जो शायद ही कभी तुम लोगों को पता होगा, वो आज हम करते हैं रिवील। nylon 6 का यूज किया जाता है किसके द्वारा? स्पाइडरमैन के द्वारा, ठीक है। nylon 6, अच्छा स्पाइडरमैन के जो जाले बनाए जाते थे ना, तो स्पाइडरमैन के जो जाले होते हैं वो nylon से ही बने हुए रहते हैं। nylon की तरह ही इसमें स्ट्रेंथ होती है, बस फर्क सिर्फ इसमें इतना होता है कि स्पाइडरमैन के जो जाले होते हैं वो अपने आप रिएक्शन कर लेते हैं एयर से और गायब हो जाते हैं। ये मेरे दिमाग में बहुत चलता था। पहले मैंने देखा था कि स्पाइडरमैन के जाले कैसे बनते हैं, तो जब उसको पढ़ा तो पता चला nylon के जाले होते हैं, वो nylon जैसी उसमें स्ट्रेंथ होती है। फिर बाद में सोचता था कि अगर स्पाइडरमैन ऐसे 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 करके हर जगह पर अपने जाले छोड़ देगा तो ये सारे जाले जब हर जगह पहुंच जाएंगे तो क्या हो जाएगा, हर जगह बिल्कुल गंदा बाड़ा हो जाएगा, सब चीजें खराब हो जाएंगी। फिर बाद में देखा तो इसमें रीजन बता के रखा था कि स्पाइडरमैन के जाले इस तरह से होते हैं कि एक बार जब वो जाला छोड़ता है तो 4 से 5 घंटे के बाद में अपने आप ही वो एयर में डाइल्यूट हो जाते हैं, एयर में क्या हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं, मतलब साफ सफाई करने का झंझट ही नहीं, सब कुछ साफ हो जाता है, ठीक है। ऐसी कहानी होती है। तो याद रखना कि nylon का यूज किया जाता है कपड़े बनाने में, पतंग के जो धागे होते हैं वो बनाने में, और साथ ही साथ में nylon 6 का यूज करा है किसने, स्पाइडरमैन ने भी, ठीक है। चलो अब इसी बात पे इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलिए इसे इरेज कर देते हैं। अब बढ़ते हैं आगे। अगर मैं बात करता हूं nylon 6 6 की, तो nylon 6 6 की कहानी क्या होती है, ये एक पॉलीअमाइड सिंथेटिक फाइबर होता है, सारे धागों के रूप में होते हैं और धागे फाइबरस होते हैं, ठीक है। अब पॉलीअमाइड सिंथेटिक फाइबर जो होगा वो क्या करता है, कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन को परफॉर्म करता है। कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन पे क्या होता है कि हाई टेम्परेचर पे जो छोटे-छोटे गैसों के मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे वाटर का मॉलिक्यूल हो गया, अमोनिया हो गया या फिर मेथनॉल हो गया, तो इनको बाहर निकाल दिया जाता है, ठीक है, ऐसी कहानी होती है। तो polyamides are condensation polymers in which the monomer units are connected by amide linkages. ये अमाइड लिंकेज से कनेक्ट होते हैं। अब ये बोल के रखा है अमाइड, याद है अमीनो ग्रुप हम लोगों ने पढ़ के रखा हुआ था, वहां से अमाइड ग्रुप हमारे पास में बना हुआ था जिसको हम NH2 बोलते हैं, ठीक है। ये रहा यार नाइट्रोजन हाइड्रोजन, NH2 होता है, ये अमाइड ग्रुप है, इसमें से भी आप यहां पर एक हाइड्रोजन और निकाल दोगे, एक ग्रुप को और जोड़ दोगे, तो सिचुएशन क्या बनती है कि polyamides are condensation polymers in which the monomer units are connected by amide linkage. Nylon 6 is manufactured by the condensation polymerization. जो nylon 6 6 होते हैं वो कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन से बनाए जाते हैं। फिर बोल के रखा गया है किसका होगा यहां पे polymerization, adipic acid and hexamethylene diamine. अब देखो ये वाले कोपॉलीमर तो होंगे नहीं क्योंकि दोनों अलग-अलग हैं, दोनों सेम सेम होते हैं, तो वहां पर क्या होता, होमोपॉलीमराइजेशन हो जाता। और इस तरह से यहां क्या हो रहा है, एक एडिपिक है और एक क्या है, हेक्सामिथाइलिनी डायमाइन है। Temperature of 280 degree centigrade under pressure, ये कहानी आपको बता के रखी हुई है, ठीक है। अब इसके बाद में क्या हो जाएगा कि जो आपके पास में एडिपिक एसिड होता है और हेक्सामिथाइलिन डायमाइन होता है, 280 डिग्री सेंटीग्रेड इतने ज्यादा हाई टेम्परेचर पे क्या बना कर देता है, nylon 6 6 बना के देता है। ये nylon 6 का भी एक ऐसा अपग्रेडेड वर्जन है जो कि nylon 6 से भी ज्यादा मजबूत होता है, ठीक है। अब यहां पे बोला था कंडेंसेशन है, तो ये देखो वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकल गया। अब इसके अंदर कहानी क्या होती है कि यार इसका यूज कहां किया जाता है, nylon 6 6 का यूज किया जाता है पैराशूट बनाने में। और तुम लोग को पता है कि ये जो nylon 6 6 की जो डिस्कवरी थी ना, ये डिस्कवरी ऐसा हुआ था कि एक्चुअली में हुई कैसे थी बताता हूं। अगर तुम लोग को पता हो तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी। जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी तो उसमें जब पैराशूट से जो आर्मी के जो जवान थे वो कूदते थे ना, तो उस टाइम पे पैराशूट जो होता था सिल्क के कपड़ों से बनाया जाता था। और पता है पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा उस टाइम पे सिल्क जो होता था वो चाइना में मिलता था। बट क्या हुआ कि चाइना से जैसे ही सिल्क का प्रोडक्शन रोक दिया गया, तो चाइना से सिल्क का प्रोडक्शन रोकने की वजह से जब सिल्क नहीं मिला तो पैराशूट नहीं बनते थे। पहले पैराशूट सिल्क से ही बनाए जाते थे, सिल्क के कपड़े जो रहते हैं ना उससे बनाए जाते थे, क्योंकि वो ज्यादा ड्यूरेबल होते हैं, ज्यादा मजबूत होते हैं और उनमें एयर जो होती है इससे पास नहीं होती सिल्क के कपड़ों से, ठीक है। तो इस वजह से क्या होना चालू हो गया कि आपके पास में जो यहां पे कंपाउंड सॉरी nylon 6 6 था, इसकी डिस्कवरी करी। nylon 6 6 की डिस्कवरी तब हुई थी जब बहुत ज्यादा भारी मात्रा में जरूरत पड़ी थी पैराशूट्स की, और उस टाइम पर साइंटिस्टों ने मिलकर एक ऐसे कपड़े की खोज करी जो कि बहुत ज्यादा ड्यूरेबल होगा। कपड़ा क्या, फाइबर थे, वो धागे थे, बहुत ज्यादा ड्यूरेबल होगा, साथ ही साथ में लाइट वेट होगा और इसके अलावा ये वाटर का भी बहुत अच्छा रेजिस्टेंस होगा। आपने देखा होगा ना, पैराशूट पहन के आप वहां पानी में कूद जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। nylon के कपड़ों से ही क्या कर सकते हो, जो वो वाटरप्रूफ कपड़े जो रहते हैं, जो वाटरप्रूफ शीट आती है ना कार वगैरह को ढाकने के लिए, वो भी nylon की ही बनी हुई रहती है। ये बहुत ज्यादा हाईली वाटर रेजिस्टेंस होता है। कौन? nylon. तो ये सारी खूबियां होती हैं, इन सारी खूबियों की वजह से ही nylon का बहुत ज्यादा यूज किया जाता है, whether it is nylon 6, nylon 6 6 या फिर nylon 610। ठीक है, ये कहानी होती है। चलो जरा इसका स्क्रीनशॉट लो अब। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। अब देखो यहां पर प्रोसीजर बताया हुआ है कि किस तरह से nylon 6 6 बना है, बहुत आसान। अच्छा, nylon 6 6 का मतलब क्या होता है जरा वो भी समझ लो। nylon 6 6 का मतलब होता है आपके पास में कि जब यहां पे 6 कार्बन यूज होते हैं, ठीक है, 6 6 कार्बन को आपस में आपने जोड़ के रखा है। अब देखो किस तरह से, nylon 6 मतलब क्या, ओनली 6 कार्बन की जो आपके पास में ग्रुप होगी। nylon 6 6 का मतलब क्या होता है, 6 और 6 कार्बन की दो ग्रुप आपस में जुड़ी हुई होगी। ठीक है, अब देखो यहां पर बनाया कैसा गया है इसको। सबसे पहले आपके पास रखा हुआ था बेंजीन, बेंजीन का हाइड्रेशन करवाया गया in the presence of platinum, तो आपको क्या मिला, साइक्लोहेक्सेन मिल गया। मतलब आपके जो अल्टरनेट डबल बॉन्ड थे वो गायब हुए, उसकी जगह क्या मिल गया, साइक्लोहेक्सेन। फिर एयर की प्रेजेंस में जब इसकी रिएक्शन कराई गई तो क्या बनाया गया, फिनॉल बनाया गया। फिनॉल के बाद में और ऑक्सीडेशन करवाया गया तो क्या बन गया, साइक्लोहेक्सेनॉन बन गया। कीटोन वाला ग्रुप है ना, साइक्लिक ग्रुप में कीटोन, तो साइक्लोहेक्सेनॉन हो गया। साइक्लोहेक्सेनॉन को जब acyl hydroxide as a catalyst के रूप में मिलाया और नाइट्रेशन करवाया तो क्या बना, एडिपिक एसिड। अब जाके कहानी आई है, अब जाके एडिपिक एसिड तक बात पहुंची है। इस एडिपिक एसिड में मिलाया अमोनिया और कर दिया इसको गर्म, तो क्या मिला, एडिपेमाइड मिल चुका है। और एडिपेमाइड का फिर से ऑक्सीडेशन करवाना है Al2O3 और P2O5 और हीट कर मिलाया अपन ने, सॉरी ऑक्सीडेशन बोल रहा हूं, डिहाइड्रेशन करवाना है, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकला तो क्या बना, एडिपोनाइट्राइल बना। और इस एडिपोनाइट्राइल को जब आपने हाइड्रेशन करवाया निकल की प्रेजेंस में तो यहां पर क्या बन गया, हेक्सामिथाइलिनी डायअमाइन। और रिएक्शन हमारी क्या थी कि एडिपिक एसिड और हेक्सामिथाइलिन डायअमाइन से nylon बनता है। nylon क्या बनता है? सिक्स सिक्स बनता है। अच्छा पता चल गया ना nylon 6 6 कैसे बन रहा है? देखो कैसे बन रहा है, छह कार्बन तो यहां दिखाई दे रहे हैं तुमको, ठीक है, और इसके अलावा देखा जाए यहां पे चार, पांच और छह, तो ये टोटल इस तरह से छह कार्बन की जो प्रेजेंस होती है, छह कार्बन इस हिस्से में, छह कार्बन इस हिस्से में, तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है? nylon 6 6 कहा जाता है। क्लियर हो गई बात, इजी है ये भी बहुत ज्यादा, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन होती है, क्लियर हो गया, ठीक है। चलो फटाफट इसका भी स्क्रीनशॉट लो। चलिए इसे भी कर देते हैं इरेज, बढ़ते हैं आगे। अब देखो अगला है हमारे पास में nylon 16। अरे यार इसका यूज तो तुमको बताया नहीं, कहानियों के अनुसार इसका जो यूज होता है वो होता है सिंथेटिक फाइबर में, और इसके अलावा जो ब्रश वगैरह होते हैं, पैराशूट्स होते हैं, रोप्स होते हैं, और साथ ही साथ में जो कारपेट होते हैं, ठीक है, अलादीन वाला कारपेट नहीं है, तो तुम बोलो कि यार अलादीन वाला कारपेट वो नहीं, इसका यूज इसके अलावा कहां कहां होता है, पैराशूट वगैरह में, कारपेट्स वगैरह में भी होता है, ठीक है। क्लियर हो गई बात। अब इसके अलावा क्या है, nylon 610 है। nylon 610 के अंदर क्या होता है, this is a polyamide, it is prepared by the condensation polymerization of hexamethylene diamine. जो आपके पास में ये बताता है this is the polyamide, ये एक पॉलीअमाइड NH2 है, तो ये जो पॉलीअमाइड होता है ये कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन से बनता है। ये देखो हेक्सामिथाइलिनी डायमाइन, ये दो अमाइन ग्रुप यहां प्रेजेंट है। फिर हमारे पास में क्या है, सेबेकिक एसिड है, जो हीट करने पर क्या बना कर देता है, nylon 610 बना कर देता है। देखो सिंपली पहले nylon 6 बना था, उसके बाद में ही जरूरतों के अनुसार इसको लगातार अपग्रेड करते गए, अपग्रेड करते करते नए यहां कंपोजिशन मिले, और नए कंपोजिशन जो होते हैं वो पिछले बार की कमियों को ओवरकम करके बनाए जाते हैं। बस इतनी सी कहानी होती है, ठीक है। चलो इसका भी स्क्रीनशॉट लो पहले, ठीक है। चलिए इसे भी करते हैं इरेज। अब देखो ये है सबसे बढ़िया चीज, वो क्या है, Kevlar. Kevlar की कहानी क्या होती है कि एक ऐसा एरामाइड सुपर फाइबर होता है। इसको सुपर फाइबर इसलिए बोला गया है, पहली बात तो देखो दिखने में कितना शानदार लग रहा है, दिखने में ही इतना बढ़िया लग रहा है, देखते से इसको लग रहा है कि वाह यार ये है कोई तगड़ी सी चीज, ठीक है, ये कोई तगड़ी सी चीज है। अब इसमें यहां आपको दिखाई दे रहा होगा ऐसे नेट नेट जाली जाली जैसा, और यहां दिखाई दे रहा है गड्ढा। इस गड्ढे में यहां पर आपको एक ऑब्जेक्ट दिखाई दे रहा होगा, पता है ये क्या है?
यह है बुलेट और यह है बुलेट प्रूफ जैकेट का कपड़ा। कपड़ा तो नहीं है पर हम ठीक है, हमारी कॉमन लैंग्वेज बोलते हैं बुलेट प्रूफ जैकेट का कपड़ा। बुलेट प्रूफ जैकेट पे जब गोली लगती है तो ऐसा कुछ आपको सीन वहां पे दिखाई देता है। और ये जो बुलेट प्रूफ जैकेट होती है ये बनाई जाती है Kevlar से, ठीक है, ये रहती कहानी। अब देखो यहां पर क्या होता है कि जो aromatic polyamides are known as aramides, Kevlar is an aramide, ये एरोमेटिक ग्रुप है। और देखो एरोमेटिक क्या होते हैं, बेंजीन। बेंजीन के बारे में मैंने पहले ही बोल के रखा है, नॉन रिएक्टिव होते हैं, हाईली स्टेबल होते हैं। तो देखो शुरुआत की ये कहानी तो यही पूरी हो गई कि मॉलिक्यूलर लेवल पे ही कितना स्टेबल है, ठीक है। It is prepared by condensation polymerization of terephthalic acid, that is benzene 1,4 dicarboxylic acid and para phenylene diamine benzene 1,4 diamine, ठीक है। इतने बड़े बड़े नाम है, टेंशन वाली बात नहीं, यहां पर सिर्फ दिखाने के लिए इसको रखा गया है। इसको ऐसा नहीं है कि आपको डायरेक्ट केमिकल रिएक्शन पूछी जाएगी। जनरली क्या क्वेश्चन पूछा जाता है कि बुलेट प्रूफ जैकेट किससे बनाए जाते हैं, जो कि होता है Kevlar से, ठीक है। अब एक बहुत ही बढ़िया चीज तुम लोग को बताता हूं। हम लोग ये बोलते हैं कि चलो Kevlar आपने बनाया, बहुत स्ट्रांग है। ऐसे तो बहुत स्ट्रांग जो होता है वो लोहे की प्लेट भी होती है, स्टील की प्लेट भी तो होती है, तो बोले क्यों ना हमारी बॉडी पे हम लोहे का आर्मर पहन ले या स्टील का आर्मर पहन ले तो भी हम गोली लगने से बच जाएंगे, है ना, ये चीज होती है। बट यहीं पर गलती होती है। अब वो गलती क्या होती है जरा तुम लोग को मैं समझाता हूं। सपोज <clears throat> तुमने लोहे का आर्मर पहन के रखा हुआ है, तो जो स्टील या लोहे का आर्मर होता है ना, उसके अंदर कहानी ये होती है कि जैसे ही बुलेट पेनिट्रेट करती है, ठीक है, बुलेट यहां लगी तो इसको जैसे ही पेनिट्रेट कराना तो पीछे की तरफ एक गड्ढा हो जाता है। मतलब अगर गोली लगेगी ना तो गोली लगने के बाद में जो वो टकराने का इंपैक्ट होगा उसके अंदर ही, बॉडी के अंदर तो नहीं जाएगी वो गोली, बट जो वो जो नुकीला हिस्सा होगा ना बॉडी के अंदर चले जाएगा उस मेटल का। और it might be possible कि वो जो शीट है वो फट भी सकती है, उसमें क्रैक्स आ जाएंगे, तो इस वजह से वो तो यूज नहीं कर सकते हो। पर देखो अगर आप इसको Kevlar को अच्छे से देखो, यहां गोली लगी है तो जिस जगह पर गोली ने हिट करा है सिर्फ इतना एरिया ही डिस्टर्ब हुआ है। देख रहे हो आप यहां पे जिस जगह पर गोली ने हिट करा सिर्फ इतना एरिया ही यहां पे डिस्टर्ब हुआ। इसके अलावा देखो आसपास के जितने भी कंस्ट्रक्शन है कहीं से कहीं तक कोई डिस्टर्ब हुए हैं क्या? नहीं हुए हैं। और अगर ये डिस्टर्ब नहीं हुए हैं तभी तो इसने क्या करा, गोली के सारे इंपैक्ट को झेल झेल लिया, सॉरी।
गोली के सारे इंपैक्ट को क्या करा, झेल लिया। कभी भी देखना जब गोली लगती है ना, तो गोली लगने से जिस पोर्शन पे गोली लगती है तो गोली आर पार नहीं होती है। ये भी एक बहुत बड़ा क्लॉज होता है, ठीक है, ये भी एक बहुत बड़ी चीज होती है। गोली कभी आर पार नहीं होती है। जब भी आपको गोली लगेगी ना, तो सपोज यहां गोली लगी, तो गोली लगने पर वो जो इंपैक्ट होता है, वो जो हाई अमाउंट की हीट होती है, वो पर्टिकुलर इस एरिया का मांस बिल्कुल फाड़ देती है। इतने एरिया में पता है एक बड़ा सा गड्ढा हो जाता है। आप बोलो कि सर गोली की स्पीड तो बहुत तेज है, वो हाथों के आर पार हो जाना चाहिए, आर पार नहीं होती है, वो यहां आके अपना जो एनर्जी है उसको ट्रांसफर कर देती है और इतने एरिया में से ये फट जाती है मसल्स। और उसके बाद में मसल्स ऐसे फटती है कि वो रिपेयर नहीं हो पाती, ब्लड की क्लॉटिंग नहीं जम पाती, क्योंकि ब्लड की क्लॉटिंग जमने के लिए भी क्या होना पड़ेगा, ऑब्वियस बात है थोड़ा सा टाइम लगेगा, पर वो टाइम मिलता ही नहीं है। ब्लड इतनी तेजी से फ्लो होता रहता है और ब्लीडिंग की वजह से क्या होता है, इंसान की डेथ हो जाती है। ऐसी कहानी होती है। तो इस वजह से इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रखकर चलना, भले ही आप इलेवंथ और ट्वेल्थ पढ़ रहे हो बट इनके काम बहुत ज्यादा आते हैं आगे। तो ये होता है हमारे पास में क्या, Kevlar की कहानी। अब देखो Kevlar के बारे में हम लोगों ने ये तो जान लिया कि ये एक ऐसा मटेरियल है जो हाई इंपैक्ट या हाई फोर्स को एब्जॉर्ब करने में कैपेबल होता है, और अगर आपने इसको एब्जॉर्ब करने में ये कैपेबल होगा तो इस वजह से क्या होगा कि इसका जो इंपैक्ट होता है वो बहुत ज्यादा नहीं पड़ता है। क्लियर हो गई बात, इजी है ना? चलो जरा स्क्रीनशॉट लो। ठीक, देखा केमिस्ट्री कितनी जगहों पर है, इंसान की जान भी बचा देती है। और अगर मैं इसके अलावा और यहां पर बात करता हूं यूज की Kevlar की, तो वो क्या है, Kevlar fiber are very strong and have tensile strength greater than that of steel. Steel से भी ज्यादा यहां पे इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है। मतलब क्या, इसको खींचना, स्टील की भी एक लिमिट होती है कि वो खिंचाएगा, खिंचाने के बाद वापस अपने ओरिजिनल जो उसका ओरिजिनल साइज होता है या जो ओरिजिनल उसकी स्ट्रेंथ ओरिजिनल पोजीशन होती है उसको रीगेन कर लेगा, बट ये उससे ज्यादा क्या होता है, टेंसाइल स्ट्रेंथ रखता है। It is used for making army helmets. आर्मियों के जो हेलमेट होते हैं, जो आर्मी के लोग होते हैं, सोल्जर्स होते हैं, उनके हेलमेट भी इसी से बनाए जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर आप बोलते हो कि यार मैं मोटी सी स्टील की परत पहन के चल जाऊंगा या मोटे से लोहे का कवच पहन के चले जाऊंगा तो मुझे गोली नहीं लगेगी, तो भाई साहब कृपया इस बात को ध्यान दे, अपने बॉडी के हिसाब से अगर आप इतना हैवी वहां पे कवच पहनोगे तो आप लड़ाई क्या करोगे, ठीक है, क्या ही लड़ाई कर लोगे, क्योंकि आपका बॉडी वेट सपोज 60 केजी, आपने वहां पे 40 किलो का तो वहां पूरा का पूरा वो बॉडी वेट बराबर सूट पहन लिया, तो अब लड़ाई क्या करोगे, कद्दू है, ऐसा थोड़ी ना होता है। इस वजह से क्या होता है, ये बहुत लाइट वेट होता है। लाइट वेट होने के साथ साथ में ये क्या होता है, बुलेट प्रूफ भी होता है। ठीक है, बुलेट प्रूफ होने की वजह से क्या लिखा हुआ है, I am Batman. Bullet proof होने की वजह से बैटमैन भी इसको यूज करता है। तो जो बैटमैन का ये जो बैट सूट होता है ना, वो भी बुलेट प्रूफ जैकेट से ही बना हुआ है और उसमें स्पेसिफिकली मेंशन करा जाता है कि बैटमैन का जो सूट है कंप्लीटली बना हुआ है Kevlar से। कभी तुम लोगों ने देखी होगी ना बैटमैन बिगिंस फर्स्ट मूवी, तो बैटमैन बिगिंस की फर्स्ट मूवी में बहुत अच्छे से इस बात को दिखाया गया है कि किस तरह से इसका बॉडी सूट, इसका हेलमेट, हेलमेट तो खैर उन्होंने पहले बनाया था कार्बन फाइबर से, पहले कार्बन फाइबर यूज करते थे वो लोग। उसके बाद में बैटमैन का एक थोड़ा सा इंसिडेंट होता है जिसमें उसके सिर में चोट लग जाती है, तो उन्होंने फिर क्या करना चालू करा, बैटमैन का जो हेलमेट में था कार्बन फाइबर बाहर से रहता है, अंदर से उसके अंदर क्या कर दिया जाता है, कुशनिंग की जाती है और कुशनिंग के बाद में Kevlar का वो पूरा बना दिया जाता है। मतलब उसमें तीन लेयर बनाते थे बैटमैन की हेलमेट की, तो तीन लेयर में बैटमैन का जब हेलमेट बनता था तो कोई उसके सिर में बिल्कुल पॉइंट ब्लैंक रेंज पे भी जाकर गोली मार देता था ना, तो भी बैटमैन को कुछ नहीं होता है। ठीक है, क्योंकि उसके पास में उसके अंदर जो Kevlar और जो कार्बन फाइबर है उन दोनों के बीच में क्या होती है, अच्छी खासी कुशनिंग या पैडिंग होती है, जो हीट को, सॉरी, जो फोर्स ऑफ इंपैक्ट को क्या कर लेता था, एब्जॉर्ब कर लेता था। ठीक है, ऐसी कहानी होती है। तो इस वजह से बैटमैन भी Kevlar का यूज करता है। चलो अब इसी बात पे स्क्रीनशॉट लो। ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहीं पर बता के रखा गया है वो केमिकल रिएक्शन जिस केमिकल रिएक्शन से ये बनता है। क्या बता के रखा गया है, टेरेफ्थैलिक एसिड। टेरेफ्थैलिक एसिड क्या है ये, फिर इसके अंदर क्या है, पैराफिनाइल डाइअमाइन। देखो दो अमाइन ग्रुप है, एक ये एक ये, इन दोनों के जब आपस में कॉम्बिनेशन किए जाते हैं, गर्म करा, हीट की वजह से यहां पे कंडेंसेशन हुआ है, वाटर का मॉलिक्यूल बाहर निकला है और ये एक फॉर्मूला मिला जो कि क्या बना रहा है, Kevlar बना रहा है। Kevlar बहुत स्ट्रांग होता है, ये ध्यान रखना, Kevlar बहुत स्ट्रांग होता है। पर यह भी चीज ध्यान रखो कि आप Kevlar को पहनने से यह सोचो कि गोली लगेगी नहीं, एक खरोंच भी नहीं आएगी, तो ऐसा नहीं होता है। यह सबसे बड़ा धोखा है जो आपको मूवीज में देखने को मिलता है। मूवीज में देखने को क्या मिलता है कि आपने वो सूट पहन लिया, आपने वो बुलेट प्रूफ जैकेट पहन लिया, तो कोई गोली मारता है तो आपको गोली लगती नहीं है, जबकि ये बिल्कुल धोखा है। एक पिक्चर है अपना ये वाली है ना यार काइनो रीव्स की, काइनो रीव्स की पिक्चर थी यार अच्छी, उसमें बढ़िया बहुत फाइटिंग सीन है। जॉन विक, जॉन विक में वही बता के रखा है कि वो Kevlar का सूट पहन लेते हैं, फिर भी जब गोली लगती है तो गोली का इंपैक्ट दिखाई देता है। जहां जहां गोली लगती है ना बॉडी में, उस एरिया में रेडनेस आ जाती है, क्योंकि गोली जब लगेगी तो फोर्स जो होगा वो हमेशा शिफ्ट होगा, तो वो जो फोर्स होता है इंपैक्ट वाला जिससे टकराता है, तो टकराने की वजह से क्या होता है, उतना एरिया रेडनेस हो जाती है, वहां पर चोट लग जाती है। तो ऐसी कुछ कहानी चलती है और रियलिटी यही होती है कि Kevlar आपको इनवल्नरेबल नहीं बनाता है। ऐसा नहीं होता है कि भैया कुछ होगा ही नहीं आपको, ठीक है। क्लियर हो गई बात। इस तरह से क्या बना है हमारे पास में, Kevlar बना है। अब जरा इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, क्लियर हो गया। चलो बढ़ते हैं आगे। आगे क्या देके रखा हुआ है, फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन्स, जिसको बेकेलाइट कहा गया है। बेकेलाइट बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, हम लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहिए श्री श्री लियो हेनड्रिक बेकेलाइट जी का, जिन्होंने क्या करके रखा हुआ है, बेकेलाइट को बनाया, क्योंकि यही बेकेलाइट की ड्यूरेबिलिटी साथ ही साथ में लाइट वेट क्या करता है, बहुत सारी जगहों पर इसे यूज करने के लिए हमें मजबूर कर देता है। क्या क्या चीज है, a resin is a polymer. पहले रेजिन बना था, ठीक है, वो लिक्विड सॉल्यूशन देखा होगा तुम लोगों ने, बहुत यूट्यूब के वीडियो देखे होंगे, उसमें रेजिन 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 कितनी बात बोली जाती है। A resin is a polymer with a rigid three dimensional network of repeating units. Phenol formaldehyde resin is a cross link polymer. ध्यान देना, जो बेकेलाइट है, मैंने शुरुआत में बोला था, बहुत ड्यूरेबल होता है, बहुत मजबूत होता है। और हम लोगों ने सबसे पहले लेक्चर में देखा था कि जब कभी भी क्रॉस लिंकेज पॉलीमर फॉर्मेशन होता है तो उस सिचुएशन में क्या होगा, बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपाउंड बनता है। तो यहां पहली बार में इन्होंने लिख दिया कि जो फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन होता है वो क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर बनाता है। अगर ये क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर बनाता है तो इसका नाम क्या रखा गया है, बेकेलाइट। और ये बेकेलाइट नाम किसने दिया था, बेकेलाइट नाम रखा गया था श्री श्री लियो हेनड्रिक बेकेलाइट जी के लिए, ठीक है, इन्होंने करके रखा हुआ था। अब देखो, इनके बाद में ही फिर आगे चल के phenol reacts with formaldehyde to give a mixture of ortho and para. जो फिनॉल है वो ऑर्थो और पैरा को क्या करता है, साथ में कंबाइन करके हाइड्रोक्सी मिथाइल फिनॉल्स बनाता है। Under appropriate condition ortho hydroxy methyl phenol undergoes polymerization. बात वही है, हर बार वही हो रहा है, मोनोमर बनता है, मोनोमर से पॉलीमर बनता है और पॉलीमर फॉर्मेशन से ही ये सारी चीजें आपके सामने आती है। तो इस तरह से क्या होता है, बेकेलाइट का निर्माण होता है। चलिए अब जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
ठीक है, चलो इसे भी कर देते हैं इरेज। अब देखो ये है इसका रिएक्शन मैकेनिज्म। देखो क्या क्या हुआ है। सबसे पहले आपके पास में रखा हुआ था फिनॉल। फिनॉल को जब फॉर्मेल्डिहाइड के साथ मिलाया in the presence of OH negative, OH negative का मतलब क्या होता है? OH नेगेटिव का मतलब होता है किसी बेस के साथ में मिक्स करा। बेस के साथ मिलाने पर क्या मिल गया? ऑर्थो हाइड्रोक्सी मिथाइल फिनॉल, ये मिल गया है ऑर्थो हाइड्रोक्सी मिथाइल फिनॉल। उसके बाद में para hydroxy methyl phenol. Obvious बात है कि यहां पर पैरेलल रिएक्शन चल रही है, केमिकल काइनेटिक्स पढ़ा था ना, पैरेलल रिएक्शन जिसमें एक ही समय पे दो प्रोडक्ट बनते हैं, जैसा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में सबसे बढ़िया एग्जांपल होता है ऑर्थो और पैरा फॉर्मेशन। अब इस ऑर्थो और पैरा फॉर्मेशन में से भी स्पेसिफिकली आपने क्या लिया? ऑर्थो लिया। ऑर्थो हाइड्रोक्सी मिथाइल फिनॉल को लिया है और इसके एन नंबर ऑफ मोनोमर्स लेके रखे हुए हैं। फिर इसका क्या कर दिया हमने? पॉलीमराइजेशन कर दिया। मतलब यह कि इनके हाथों को खोला गया और लगातार एक रिपीटेटिव यूनिट में जोड़ा गया, जिससे क्या बन गया? नोवोलैक या फिर एक लीनियर पॉलीमर बन गया। और ऐसे लीनियर पॉलीमर जब एन नंबर ऑफ क्वांटिटी में जुड़ते चले जाते हैं तो उससे क्या बन जाता है आपके पास में? बेकेलाइट पॉलीमर बन जाता है। क्लियर हो गया? चलो इसी बात पे इसका भी स्क्रीनशॉट लो। ठीक है, चलिए इसे भी कर देते हैं इरेज, बढ़ते हैं आगे। अब देखो कुछ इंपॉर्टेंट polymers बता के रखे गए हैं, वही बैकेलाइट वाले। अब जैसा यहां पर कंपोजिशन में बता रहा हूं ऑर्थो पैरा की, तो देखो ऑर्थो और पैरा अगर दोनों होते हैं तो ऑर्थो और पैरा दोनों अगर एक साथ हुए और उनका को पॉलीमराइजेशन करवा दिया तो देख रहे हो क्रॉस लिंकेज बन रहा है। क्रॉस लिंकेज में क्या होता था कि ये वाले जो लिंकेज होते थे ये कोवेलेंट बॉन्ड के थ्रू आपस में कनेक्टेड होते थे। पढ़ा था ना यही कि थ्री डायमेंशनल लीनियर लाइंस होती थी जिनको आपस में जोड़ा जाता था with the help of covalent bond. तो ये देखो ये ऊपर चल रहा है, ये नीचे चल रहा है। अब क्या हुआ कि ये ऊपर नीचे चलने वाले जो हैं इनको कोवेलेंसी के थ्रू या कोवेलेंट बॉन्ड के थ्रू आपस में जोड़ दिया गया है, जिससे क्या बन रहा है आपके पास में बैकेलाइट का ऐसा स्ट्रक्चर बन जा रहा है। क्लियर हो गई बात? चलो इसी बात पे इसका भी स्क्रीनशॉट लो।
ठीक है, चलिए इसे भी कर देते हैं इरेज। और अगला क्या होता है, पॉली, ठीक है, पॉली भी नहीं बोलते इसको, पॉलीयूरेथेनस बोला जाता है। पॉलीयूरेथेनस के लिए रिगार्डिंग क्या होता है कि जो आपके पास में यूरेथेन होता है is an ester of carbamic acid, पॉलियोर, sorry एक तो इनके नाम भी ऐसे रहते हैं ना, पॉलीयूरेथेन जो नाम है, polyurethanes are obtained by the reaction of dicyanate with a diol, diol के साथ में मिलाकर इसको बनाया गया है। अब ये जो कंपोजिशन आपने देखी है उसका सीधा सा मतलब ये रहता है कि इससे बहुत एक इंपॉर्टेंट कंपाउंड बनता है, वो होता है लाइक्रा। ठीक है, वो क्या होता है, लाइक्रा। लाइक्रा एक ऐसा कपड़ों का मटेरियल है जो कि बहुत ज्यादा यूजफुल होता है। एक तो देखो सॉफ्ट होता है, पहनने में बढ़िया होता है, साथ ही साथ स्ट्रेचेबल होता है। हम लोग इसको जानते हैं स्ट्रेचेबल जीन्स के नाम से। जो स्ट्रेचेबल जीन्स होती है वो लाइक्रा की जीन्स होती हैं, जिनको पहनना रियलिटी में बहुत कंफर्टेबल होता है। Lycra an important polyurethane is prepared by the polymerization of toluene. जो टोलुइन होता है 2,4 डाइसाइनेट वाला, जब इसको कंबाइन किया जाता है इस ग्लाइकोल के साथ में, तब जाके आपको क्या मिलता है, लाइक्रा। कंफर्टेबल कपड़ा, बहुत ही नरम सा, बहुत ही सॉफ्ट सा। सबसे खास बा-, खास बात होता है ये हाईली इलास्टिक होता है, जिस वजह से अगर आप थोड़ा सा स्किन टाइट भी पहनते हो तो भी इधर उधर मूव करने में आसान रहेगा। ठीक, चलो स्क्रीनशॉट लो इसका। ठीक है, चलिए इसे भी कर देते हैं इरेज। अब यहां पे इसका रिएक्शन भी बता के रखा गया है। कैसे रिएक्शन है, आपके पास में है टीएचएफ। टीएचएफ क्या होता है, टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन। इस टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन का एसिडिफिकेशन करवाया गया। H positive लिखने का मतलब क्या होता है, एसिडिफिकेशन। एसिडिफिकेशन का मतलब यह है कि किसी एसिड के साथ कंबाइन कराया गया तो क्या मिला, पॉली टेट्रा मिथाइलिनी ग्लाइकोल मिला है। अब इसी को ही जो पॉलीटेट्रामिथाइलिनी ग्लाइकोल है इसको two comma four toluene, sorry toluene two comma four diisocyanate के साथ मिलाया। ये देखो टोलुइन क्या होता है, बेंजीन में सी एच थ्री, और उसके अलावा ये हो गया 1, ये हो गया 2, ये हो गया 3 और ये हो गया 4। सेकंड और फोर्थ पोजीशन में क्या मिला के रखा है, डाई आइसोसाइनेट मिला के रखा हुआ है। डाई आइसोसाइनेट को पॉलीटेट्राइथाइलिनी ग्लाइकोल के साथ मिलाया तो क्या बन गया आपके पास में, लाइक्रा या फिर पॉलीयूरेथेन बन चुका है। तो इस तरह से लाइक्रा कपड़ा का मटेरियल बनाया जाता है। ठीक है, क्लियर हुई बात। चलो इसका भी स्क्रीनशॉट लो।
चलिए इसे भी कर देते हैं इरेज। अब बात करते हैं जरा लाइक्रा की। तो lycra is a stretch fibre, पहले ही बोला था स्ट्रेचेबल जीन्स, तो लाइक्रा क्या होता है, स्ट्रेच फाइबर होता है। इसको यूज किया जाता है because of its elastic properties, ठीक है। अधिकतर जीन्स जो पहनते हैं ना, तो पहले जीन्स आती थी मोटे कपड़े की, उसको लोग पहनते थे, बट वो बहुत ज्यादा टाइट होती थी, थोड़ा अनकंफर्टेबल थी। तो अब जो जीन्स आती है जिसको हम लोग स्ट्रेचेबल जीन्स के नाम से जानते हैं, वो जीन्स होती है बहुत बढ़िया, कपड़ा भी सॉफ्ट, साथ ही साथ में स्ट्रेचेबल भी, ठीक है। Several different kinds of poly, uh, sorry, polyurethanes are produced depending on the nature of diol monomer used. अब अलग-अलग भी बनाते हैं, पर कैसे, जब अलग-अलग जो मोनोमर आप इसमें यूज करते हो ना उनके बेसिस पे, जिसमें क्या बोल के रखा हुआ है, polyurethane foams are generally made using a polyalcohol rather than diol as the monomer so that the polymer has a high degree of 3D cross linkage. अब देखो क्या होगा कि आपको जब इसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ानी होती है तो पहले ही बोल के रखा हुआ है लीनियर स्ट्रक्चर ज्यादा ड्यूरेबल, उसके बाद में अगर ब्रांच चेन की बात करता हूं ड्यूरेबिलिटी गिर जाती है, पर वही क्रॉस लिंकेज आता है। क्रॉस लिंकेज मतलब ऐसा ऐसा ऐसा, तो ये जो क्रॉस लिंकेज आता है ना, तो ये थ्री डायमेंशनल लिंकेज होने की वजह से हाईली स्टेबल होता है, रिजिड भी होता है, साथ ही साथ में light foam suitable for thermal insulation, जो थर्मल इंसुलेशन वगैरह होते हैं वहां पर भी काफी ज्यादा यूज किया जाता है। Polyurethane foams are used in the pillow and padding, जो इनके पिलोज वगैरह बनाए जाते हैं या फिर जो पैडिंग की जाती है, देखा होगा ना वो नए वाले गद्दे जो होते हैं जिनमें स्प्रिंग लगे वाले नहीं बोल रहा हूं, दूसरे भी जो नए गद्दे आते हैं इसमें स्प्रिंग नहीं लगे थे, अरे वो रहता है ना यार मैट्रेसेस, ये स्लीप वेल मैट्रेस वगैरह और पता नहीं ऑर्थोपेडिक मैट्रेस वगैरह रहते हैं, तो वो सारे भी इससे ही बनाए जाते हैं। ठीक है, क्लियर हो गई बात, समझ में आया? चलो इसी बात पे स्क्रीनशॉट लो। चलिए तो फिर इसे भी कर देते हैं इरेज, और इसे इरेज करते ही हमारा ये लेक्चर हो चुका है एंड। लेक्चर के एंड में आप लोगों के लिए वही हमारी इंफॉर्मेशन magnetbrains.com की ऑफिशियल साइट, जहां पे आप फ्री में कर सकते हो खुद को रजिस्टर। यहां 100% फ्री ऑनलाइन लेक्चर्स आपको मिलेंगे।
सारे लेक्चर्स फ्री हैं, किसी का कोई कॉस्ट नहीं है। सिंपली आपको करना क्या है, इस तरह के इंटरफेस में जो कोर्स आपको एक्सप्लोर करना है उस पे करना है क्लिक। अब जैसे देखो यहां पर एग्जांपल के तौर पे बता के रखा हुआ है कि सीबीएसई इंग्लिश मीडियम को आपने यहां पे क्या करा है, सिलेक्ट करा और उसमें सिलेक्ट करा है क्लास ट्वेल्थ को। तो क्लास ट्वेल्थ के रिगार्डिंग जितनी भी फैकल्टीज ने यहां पर लेक्चर प्रिपेयर करके रखा हुआ है, सारी फैकल्टी ए टू जेड यहां पर आपको शो हो जाएंगे। सिंपली आपको करना है वॉच now पे क्लिक। जैसे ही वॉच now पे क्लिक करोगे इस तरह का इंटरफेस आएगा, जहां पे आप पहले विजिट करोगे फुल चैप्टर वीडियोस को, फिर जाना एनसीईआरटी सॉल्यूशंस पे, फिर जाना है आपको वन शॉट रिवीजन पे और लास्ट में फिर जाना है एमसीक्यूज पे। इस तरह का सीक्वेंस अगर आप चलाओगे तो बढ़िया नंबर मिल जाएंगे और सारा कंटेंट क्लियर भी हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप लोगों ने इतना सब कुछ कर लिया है तो अभी तक लाइक नहीं करा है तो जल्दी से लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो, बढ़िया बढ़िया से कमेंट कर दो और साथ ही में कर दो इस वीडियो को शेयर। और फिर इसी नोट के साथ में हम कर देंगे इस लेक्चर को एंड। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए सभी को टाटा बाय बाय।